Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो लेट्स स्टार्ट आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स। सो सबसे पहले हमारे पास है eight of cups, page of cups, eight of swords. So double eight किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, किंग ऑफ पेंटिकल्स और फिर है हमारे पास नाइन ऑफ वॉन्ड्स। सो ये इंसान, इनके साथ इस वक्त आपका डिस्टेंस है, ये इंसान इमोशनली डिटैच्ड है इस वक्त आपसे एंड I feel कि ये इंसान इस वक्त सैड है किसी बात पर, बहुत ज़्यादा सैडनेस uh, नज़र आ रही है एंड कोशिश कर रहे हैं ये दिखाने की कि वो बहुत खुश हैं, कोशिश कर रहे हैं ये बताने की कि दे आर कूल, वो अपनी ज़िंदगी में कामयाब हैं, आगे बढ़ रहे हैं, आ, लेकिन ये इंसान असल में बहुत ज़्यादा स्टक हैं। I feel कि ये कोई ऐसे इंसान हैं जिन्होंने आपसे बड़ा कुछ छुपाया हुआ है, जिन्होंने अपनी स्ट्रगल, अपनी तकलीफ़ें बहुत ज़्यादा आपसे छुपाई हुई हैं और आपको ये दिखाया है, चाहे मेल हो या फीमेल, आपको ये दिखाया है कि सब कुछ उनकी ज़िंदगी में अच्छा जा रहा है, उनकी ज़िंदगी बहुत अच्छी है, जबकि एक बहुत बड़ी स्ट्रगल चल रही है उनकी ज़िंदगी में, इवन के किसी का सर्वाइवल मोड भी हो सकता है। सो ये इंसान आपसे छुपा रहे हैं, उन्होंने आपको ये दिखाया है कि उनकी ज़िंदगी बड़ी अच्छी चल रही है और वो अपनी ज़िंदगी में बड़े खुश हैं, बड़े सेटिस्फाइड हैं, बट ये इंसान बहुत ज़्यादा परेशान है और अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं। सो फील क्या कर रहे हैं? I feel कि जैसे आ, सिवाय बातों के वो कुछ कर नहीं सकते हैं आपके लिए, कोई एफर्ट करने के लिए रेडी नहीं दिखाई दे रहे हैं। I really feel के करना चाहते हैं आपके लिए, बट they feel के they are stuck, they can't. So बड़े ही कॉम्प्लिकेटेड से स्टेट ऑफ माइंड में है ये इंसान। हो सकता है कि वो प्रॉब्लम को इतना बड़ा बना रहे हैं जितनी शायद प्रॉब्लम नहीं है, बट हो भी सकता है कि ये इंसान लिटरली अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं और उनकी ज़िंदगी में you know अभी गुंजाइश नहीं है कि वो एक रिलेशनशिप की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकें और एफ़र्ट कर सकें, you know एक you know dedicated effort नहीं कर पा रहे हैं अभी वो आपके लिए। एंड मे बी वो ये बात आप तक कन्वे करना उनके लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है बिकॉज़ वो आपको हर्ट नहीं करना चाहते हैं, इसलिए ये इंसान आपसे डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं बिकॉज़ वो अपने दिल में जो फील कर रहे हैं वो आपके साथ शेयर नहीं करना चाह रहे बिकॉज़ वो वीक नहीं दिखना चाहते हैं, वो कमज़ोर नहीं पड़ना चाहते हैं, वो बताना नहीं चाहते हैं अपनी तकलीफ़ बिकॉज़ उन्हें बड़ा बैड फील होगा, उनका कॉन्फिडेंस कम हो जाएगा, उन्हें बड़ा छोटा महसूस होगा। इस वजह से शायद वो आपसे अपनी ज़िंदगी की प्रॉब्लम्स, स्ट्रगल्स छुपाते हैं और वो ये समझते हैं कि अगर वो अपनी ये प्रॉब्लम्स और स्ट्रगल्स आपको बताएंगे तो आप उन्हें छोड़ देंगे।
और वो आपकी नज़र में बस वीक नहीं दिखना चाहते। वैसे तो अगर अभी वो आपसे डिटैच हुए हुए हैं तो भी आप उन्हें छोड़ सकते हैं, ये बात भी उनके जहन में होनी चाहिए, राइट? बट वो वीक नहीं दिखना चाहते हैं। मेन जो यहाँ पर एक पॉइंट है वो ये है कि ये इंसान वीक नहीं दिखना चाहते, अपनी वीकनेस नहीं दिखाना चाहते, आपको स्ट्रॉन्ग अपना एक यू नो दिखाना चाहते हैं। देखते हैं कि एट ऑफ सोर्ड्स क्या है, ये क्या स्टक एनर्जी है, क्या बात है जो उन्हें बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है। आप में से कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है। फाइव ऑफ सोर्ड्स, हमें एक और क्लैरिफायर चाहिए बिकॉज ये इंसान बहुत ज़्यादा स्टक हैं किसी थॉट में। The fool, yes, they they think कि जैसे वो रेडी नहीं है। Maybe it's a risk, they don't know कि उनका फ्यूचर क्या है, ज़िंदगी किस तरफ जा रही है, आगे के लिए क्या पॉसिबिलिटी है। They are not ready for that. I really feel कि फ्यूचर का बहुत ज़्यादा इशू है इनके जहन में, फ्यूचर के बारे में बहुत ज़्यादा लिमिटिंग बिलीफ्स हैं, या यूँ कह लें कि इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है कि वो अपनी ज़िंदगी में आगे स्टेबल होंगे या नहीं होंगे। सो फ्यूचर के बारे में सोच सोच कर ये इंसान बहुत ज़्यादा परेशान है और वो शायद आपको ये नहीं बताना चाहते। हो सकता है कि ये कोई ऐसे इंसान है जो ऑलरेडी आपको बता चुके हैं कि मेरी ज़िंदगी में बहुत स्ट्रगल है और I am not ready, maybe ये वो इंसान है। बट एनीवे, ये जो भी इंसान है आपको नहीं बताना चाहते कि कितनी स्ट्रगल कर रहे हैं, कितनी परेशानियां हैं उनकी ज़िंदगी में, और फ्यूचर के बारे में बहुत ज़्यादा परेशानी ले रहे हैं। उनको समझ नहीं आ रहा कि उनके फ्यूचर में क्या होगा और यही सोच सोच कर वो आपसे डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.